हेलो फ्रेंड्स, वेलकम डवा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलोजी टेप्स हिंदी में आज की वीडियो पोश अमावस्या 2022 दो या 13 जरवरी विसेश महा सयोग करना ना भूले ये एक महा उपाए 24 घंटे में ही दिखेगा असर हिंदु धर्म में अमावस्या तिथी का विसेश महत होता है मानेताव के अनुसार अमावस्या तिथी को धर्म कर्म इसनान दान और पित्रों के तरपन के लिए बहुते शुम माना जाता है पोश माह में किरिस्न पक्ष के अंतिम्तिथी को पोश अमावस्या कहा जाता है पोश पूर्वजू की आत्मा की शांती के लिए तरपन और श्रात करने का विधान है और वहीं पित्र दोस्त और काल सप्र दोस्त से मुक्ति के लिए इस दिन उपवास भी रखा जाता है इस दिन महिलाएं पती की लंबी आयू की कामना के लिए व्रत रखती है आज इस वीडियो म जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें साथ ही ब्रत प्रादन के परभाहु से हर तरह के पाप नस्त होते हैं अगनी वायू रिशी आधी भी त्रिप्त होकर प्रश्चन होते हैं। इस दिन दान आधी का भी काफी विसेस महत्त होता है। मानेत है कि अमवस्य की दिन गरीबु को भोजन कराने से यह सिधा पित्रों तक पहुसता है। साथ ही ऐसा करने से पित्र दोस से मुक्ति मिलती इसके अलावा इस दिन गंगा इसनान कर पूजा आधी करने से जातक को अमोग फल की प्राप्ति होती है। आप जानते हैं पोश अमवस्य व्रत की तिथी और शुम हुरत के बारे में। प्रत रखते हैं या रखना चाहते हैं। वे इस दिस सुबह ब्रहम मुरत में उठकर किसी पवित्र नदी में इसनान करें। यदि पवित्र नदी में इसनान करना संभाव ना हो तो पानी में गंगा जर मिलाकर इसनान करें। पोश अमवस्य पर पित्रों को तरपन करने का विस्टेस महतो है इसलिए इसनान करने के बाद सूरीदेव को जलारपन करें और लाल पुस्प लाल जंदन डाल कर अगरदे और पित्रों का तरपन करें इसकी बाद पीपल के व्रिक्ष और तुलसी के पौधी को जलारपित करें और एक चोव मुखी दिपक जला कर खुशाल जीवन के प्रातना करें. इसके साथ ही तोलसी के पौधे या पीपल की पेड़ की परिकर्मा भी करें. इस दिन पित्रों के नाम से दान करने का भी काफे महत्च होता है. इस दिन ज़रूरत मंद लोगों को दान दक्षिना देने से पित्र दोस और काल सप्रदोस से मुक्ती मि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेर करें और अपने विचार हमसे कॉमेंट बॉक्स में जरूर शेर करें आगे के ऐसी ही लेटरस वीडियो के लिए आज ही एस्ट्रोजी टिप्स हिंदी मैं चानल को सब्सक्राइब करना ना कुले थेंक यू